Hi there, listening, speaking, reading, writing part seven में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में जो कुछ भी हम सिखाएंगे, अगर आप वीडियो लास्ट तक देखोगे तो ही आपको समझ में आएगा, अदरवाइज बीच में से आप वीडियो को स्किप करते हो तो शायद इस वीडियो का बेनिफिट आपको नहीं मिल पाएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि लिसन केयरफुली, आपको ध्यान से सुनना है जैसा हम बोले और उसके बाद आपको लिखना है। तो कॉपी और पेन लेकर रेडी हो जाइए और लिखिए okay comma let's meet at four P M and go to the movie, go to the movie at six P M. Is that good for you और क्वेश्चन मार्क। फिर से हम रिपीट कर देते हैं। Okay let's meet at four P M and go to the movie at six P M. Is that good for you. अब स्क्रीन पे आपके सामने है, इसमें मैच कीजिएगा, जहां भी आपने मिस्टेक की उसे सुधारने की कोशिश कीजिएगा। चलो इसे एक्सप्लेन करते हैं। जैसे यहाँ पे ओके लिखा, ओ और के दोनों कैपिटल में लिखा है, तो अधिकतर जैसे आई अगर अकेला आता है और इसी तरह से ओके अगर अकेला आता है तो ये हमेशा कैपिटल में लिखाता है। अब यहाँ पे let's meet, let's meet का मतलब हो जाएगा चलो मिलते हैं, इस तरह से। लेट्स यानी let us का शॉर्ट फॉर्म है लेट्स। इसी तरह से गो टू मूवी, मूवी को देखने को जाने को ही बोला जाता है गो टू मूवी। अब यहाँ में हमने मूवी के साथ द लगाया, कहने का मतलब है कि जिस व्यक्ति से हम मूवी देखने का बोल रहे हैं उसको पता है कि कौन सी मूवी की हम बात कर रहे हैं। तो जब भी हमें पता होता है ऐसी सिचुएशन में हम द का यूज़ करते हैं। अब इस सेंटेंस का हिंदी हो जाएगा okay let's meet at four P M, चलो हम चार बजे मिलते हैं, and go to the movie at six P M, और छः बजे हम मूवी देखने को चलते हैं। Is that good for you, क्या ये आपके लिए सही रहेगा? कहने का मतलब है कि मिलने का टाइम और मूवी देखने का टाइम आपके लिए ठीक रहेगा। इस तरह से इसका मीनिंग हो जाता है। अब बात कर लेते हैं वर्ब। यहाँ पे हमने मीट वर्ब का यूज़ किया है जिसकी अलग-अलग फॉर्म्स होती हैं जो कि आपकी स्क्रीन पर शो है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे देखते हैं ग्रामर टिप। ग्रामर टिप में जैसे यहाँ पे हमने बोला that is good for you. अब यहाँ पे हमने जो इज़ है वो रेड कलर से लिखा है।
अगर इस सेंटेंस को आपको क्वेश्चन बनाना है, सीधी सी बात है, जिस सेंटेंस में भी इज़ आता है अगर उसको आपको क्वेश्चन में कन्वर्ट करना है तो उस इज़ को सेंटेंस से पहले ले आइए और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। अब जैसे दैट में जो टी कैपिटल लिखा था, अब चूंकि ये सेंटेंस की शुरुआत कर रहा था और जो भी लेटर सेंटेंस की शुरुआत करता है वो कैपिटल में, अब चूंकि इज़ यहाँ पे सेंटेंस की शुरुआत कर रहा है इसलिए इज़ का हमने आई कैपिटल कर दिया और यहाँ पे that, that में से टी को स्मॉल कर दिया। तो जिस सेंटेंस में भी इज़ हो और अगर उसको आपको क्वेश्चन में कन्वर्ट करना है तो उस इज़ को पहले ले आओ, वैसा का वैसा सेंटेंस लिखो, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दो। अब आते हैं अब खुद से इंग्लिश बनाने की कोशिश करें। अगर ये वीडियो आपने ध्यान से देखा है तो यहाँ पे आपके सामने हिंदी के दो सेंटेंस है, ये आपके लिए ठीक रहेगा और आपके लिए, इन दोनों की इंग्लिश बनाइए। इस वीडियो को पॉज कीजिएगा। I hope कि आपने इंग्लिश बना ली होगी। अगर जैसी भी बनी हो आपकी स्क्रीन पे उसकी करेक्ट इंग्लिश है, आप यहाँ से मैच कीजिएगा और जो भी आपने मिस्टेक की है उसे सुधारने की कोशिश कीजिएगा। I hope कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको इसी टाइप के वीडियो अच्छे लगते हो, देखना पसंद है, ऐसे वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलता है, तो आप ऐसे वीडियो के लिए Lee Classes को सब्सक्राइब कर सकते हो और डेली वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को हिट कर सकते हो। Thanks for watching and see you next time.